नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में भी मैं आपके लिए एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में सूचना लेकर आया हूं। और आप इस प्रकार की नई नई सूचना प्राप्त करने के लिए, नए नए एम्प्लॉयमेंट नोटिस देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित हर छोटी बड़ी अपडेट इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। इस वीडियो में जो भर्ती है वो दिल्ली कौशल उद्यमिता विश्वविद्यालय न्यू दिल्ली के द्वारा जारी की गई है। ये दिल्ली की एक स्किल्ड एंड एंटरप्रेन्योरशिप यूनिवर्सिटी है और इस यूनिवर्सिटी के तहत जो एडवर्टाइजमेंट जारी की गई है, इस एडवर्टाइजमेंट का नंबर है एक बटे ग्यारह बटे दो हज़ार इक्कीस। और इस एडवर्टाइजमेंट के तहत विभिन्न प्रकार के पदों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट की गई हैं। इस प्रकार के नए नए नोटिफिकेशन जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आगे की वीडियो में आप देखें कौन कौन से पदों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट की गई हैं। आपकी वीडियो स्क्रीन पर आपको सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट नोटिस है इस एडवर्टाइजमेंट का वो बताया गया है कि केवल और केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन ही इन सभी पदों के लिए एक्सेप्ट की जाएंगी। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए जो शुरुआती तारीख है वो पाँच दिसंबर से लेकर बीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के मध्य में ही आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करवा पाएंगे। यानी कि आपको ये पंद्रह दिन का ही समय मिला है, यानी कि पाँच दिसंबर इक्कीस से लेकर बीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक। आप देखते हैं कौन कौन सी वैकेंसीज़ हैं। वैकेंसीज़ का विवरण आपको टेबलेटर फॉर्म में आपको दिखाई पड़ रहा होगा। सबसे पहली पद है, जो पहला पद है junior assistant oblique office assistant. इसे आप एलडीसी का पद भी समझ सकते हैं। ये एलडीसी का एक स्वरूप है जिसे आप जूनियर असिस्टेंट का एक पदनाम दे दिया गया है। और इसमें कुल मिलाकर सबसे ज़्यादा वैकेंसी हैं बयालीस पद हैं और इन बयालीस पदों में से तीन इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए हैं, जनरल श्रेणी के लिए उन्नीस हैं, ओबीसी श्रेणी के लिए ग्यारह, एससी के लिए छः और एसटी के लिए तीन वैकेंसी हैं और हैंडीकैप श्रेणी के लिए भी दो वैकेंसी आरक्षित रखी गई हैं। इसके बाद है सीनियर असिस्टेंट के तीन पद हैं, इसमें कुल तीन पद जनरल श्रेणी के लिए हैं। और इसके बाद प्रोग्राम ऑफिसर एएसओ के कुल चार पद हैं, जिनमें से जनरल श्रेणी के लिए तीन, ओबीसी के लिए एक वैकेंसी है। ऑफिस सुपरिटेंडेंट के लिए दो वैकेंसी है, दोनों की दो वैकेंसी जो है जनरल श्रेणी के लिए आरक्षित रखी गई हैं। इन सभी पदों के लिए जो आपने अप्लाई करना है उसके लिए वेबसाइट का लिंक भी आपको ब्लू लाइंस में अब आपको दिखाई पड़ रहा होगा। सबसे पहले जो वेबसाइट का लिंक है और D S E U dot A C dot I N slash work with us, इस लिंक से आप अपना क्वालिफिकेशन, एज लिमिट और फीस इत्यादि का जो पूर्ण विवरण है ये एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। और अगला लिंक जो है उस लिंक से, इसी लिंक के माध्यम से ये दोबारा से रिपीट किया गया है यही लिंक, और इस लिंक के माध्यम से आप अपनी जो एप्लीकेशन है वो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई आप केवल 20 दिसंबर 2021 से पहले पहले कर पाएंगे और इसी वेबसाइट के माध्यम से आपको आने वाले समय में एग्जामिनेशंस से संबंधित जो भी डेट होगी, जो भी एडमिट कार्ड होंगे वो इसी वेबसाइट के ऊपर पब्लिश किए जाएंगे। आगे देख लेते हैं इन सभी पदों के लिए क्वालिफिकेशन का विवरण किस प्रकार से रहेगा।
क्वालिफिकेशन का विवरण जूनियर असिस्टेंट ऑफिस असिस्टेंट के लिए जरूरी योग्यता की बात करें, कुल बयालीस वैकेंसी हैं। बयालीस वैकेंसी में से तीन इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए, जनरल के लिए उन्नीस हैं, ओबीसी के लिए ग्यारह, एससी के लिए छः, एसटी के लिए तीन वैकेंसी है। इनमें इंक्लूड कर रखी हैं चार वैकेंसी एक्स सर्विसमैन के लिए, मेरिटोरियस स्पोर्ट्स पर्सन के लिए भी दो वैकेंसी और हैंडीकैप्ड के लिए भी दो वैकेंसी हैं। और ज़रूरी योग्यता जो है वो बारहवीं कक्षा किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से पास कर रखी होनी चाहिए और इसके अलावा तीस शब्द प्रति मिनट आपके इंग्लिश में टाइपिंग स्पीड और पच्चीस शब्द प्रति मिनट हिंदी में आपकी मैनुअल टाइपराइटर के ऊपर और कंप्यूटर के ऊपर आपकी पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और तीस वर्ड पर मिनट हिंदी में आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। और पे स्केल लेवल, जो पे स्केल रहेगा वो लेवल टू की वैकेंसी है, अठारह से पैंतीस वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं अप्लाई कर पाएंगे। और सिलेक्शन होने के बाद जो आपका प्रोबेशन पीरियड रहेगा वो दो वर्ष का रहेगा। उसके बाद आप रेगुलर, शुरू से ही रेगुलर होते हैं, लेकिन जब शुरुआत में जब सिलेक्शन होने के बाद दो साल का सभी पदों के लिए ये दो साल का प्रोबेशन पीरियड रहता है, ये अमूमन रहता ही है। इसके बाद बात करते हैं सीनियर असिस्टेंट की वैकेंसी है तीन, इसमें एक जनरल श्रेणी के लिए, दो जनरल श्रेणी के लिए और एक ओबीसी श्रेणी के लिए वैकेंसी है। असेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें, ज़रूरी योग्यता की बात करें, बैचलर डिग्री यानी कि ग्रेजुएशन की डिग्री कम से कम पचपन प्रतिशत अंकों के साथ किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से पास कर रखी होनी चाहिए। और टाइपिंग स्पीड की बात करें, तीस शब्द प्रति मिनट इंग्लिश में और पच्चीस शब्द प्रति मिनट हिंदी में मैनुअल टाइपराइटर के ऊपर और कंप्यूटर के ऊपर आपकी पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और तीस वर्ड पर मिनट हिंदी में आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। एक्सपीरियंस की बात करें, ज़रूरी है एक्सपीरियंस पे लेवल टू का आठ वर्ष का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और लेवल ये जो वैकेंसी है ये लेवल फोर की वैकेंसी है सीनियर असिस्टेंट की। इसके बाद प्रोग्राम ऑफिसर की और एएसओ की जो वैकेंसी है, चार वैकेंसी है, इसमें तीन जनरल श्रेणी के लिए, बीसी के लिए एक वैकेंसी है। बैचलर डिग्री किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से पचास प्रतिशत अंकों के साथ और डिप्लोमा इन कॉरपोरेशन। एसेंशियल जो एक्सपीरियंस है वो दो वर्ष का आपका क्वालिफाइंग एक्सपीरियंस इन सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट में होना चाहिए। पे लेवल सेवन की वैकेंसी अठारह से चालीस वर्ष के बीच के अप्लाई कर सकते हैं प्रोग्राम ऑफिसर या एएसओ के लिए। इसके बाद है ऑफिस सुप्रिटेंडेंट की वैकेंसी। ऑफिस सुप्रिटेंडेंट की दो वैकेंसी है, दोनों की दो जनरल श्रेणी के लिए आरक्षित रखी गई हैं। जरूरी योग्यता की बात करें, बैचलर डिग्री पचपन प्रतिशत अंकों के साथ किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से और knowledge of computer basic software tools like Window, Excel, Photoshop इत्यादि की जानकारी होनी चाहिए। और दो वर्ष का एक्सपीरियंस पे लेवल सेवन में होना चाहिए या दस वर्ष का एक्सपीरियंस पे लेवल फोर में आपका होना चाहिए। और लेवल आठ की वैकेंसी है और अठारह से चालीस वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। आगे इंस्ट्रक्शन दी गई हैं, इंस्ट्रक्शन में बताया गया है केवल और केवल आप ऑनलाइन अप्लाई ही अपनी सबमिट कर पाएंगे। और रिजर्वेशन का बेनिफिट जो है वो एस सी, एस टी या O B C economically weaker section या हैंडीकैप्ड का, वो जो पॉलिसी है government of N C T of Delhi की, दिल्ली गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है उसके मुताबिक आपको दिया जाएगा। और जो गवर्नमेंट विभागों में गवर्नमेंट नौकरी में पहले से हैं और इन पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उनके लिए हिदायत दी गई है पॉइंट नंबर चार पर कि वो पहले से एनओसी लेकर आप अप्लाई करें, थ्रू प्रॉपर चैनल अप्लाई करें। और अप्लाई करने के लिए जो गवर्नमेंट सेवा में है उनके लिए एक इंस्ट्रक्शन दी गई कि ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट वो थ्रू प्रॉपर चैनल करें और थ्रू प्रॉपर चैनल करने के लिए उनको O S D recruitment room number तीन सौ बारह third floor Delhi skill and entrepreneurs university Dwarka sector नौ द्वारका न्यू दिल्ली के पते पर ये भेजनी है। ये केवल उन्हीं कैंडिडेट ने अपनी ऑनलाइन एप्लीकेशन भेजनी है जो पहले से गवर्नमेंट सेवा में है और इन पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। इसके अलावा अन्य कैंडिडेट्स को अपनी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रिंट आउट नहीं भेजना है। इसके अलावा जो एग्जामिनेशन का स्कीम रहेगा वो उसकी डिटेल भी इसके अंदर दी गई है, इसको एक बार आप थॉरली पढ़ लें। और बात करते हैं आगे की आपको फ़ीस डिटेल किस प्रकार से रहेगी, फ़ीस की पेमेंट आपने किस कितनी कितनी फ़ीस पेमेंट करनी है, वो अपने जो ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करनी है सभी पदों के लिए जो जनरल श्रेणी के कैंडिडेट हैं उन्हें पाँच सौ रुपये प्रति एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में पे करना पड़ेगा। और जो कैंडिडेट जनरल श्रेणी के अलावा जो अन्य कैंडिडेट हैं, चाहे वो ओबीसी के हैं, एससी एसटी के हैं या इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के हैं, उन्हें दो सौ पचास रुपये प्रति एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में आपको पे करने पड़ेंगे। ये था फ़ीस का विवरण और फ़ीस भी शायद ऑनलाइन ही आपका कट होगी। और आगे बात कर लेते हैं सिलेबस ऑफ एग्जामिनेशन इन पदों के लिए जो रिटर्न एग्जामिनेशन होगा वो कितने कितने फेस में होगा। जूनियर असिस्टेंट, ऑफिस असिस्टेंट का जो एग्जामिनेशन है वो पार्ट वन में ही होगा और उसके बाद स्किल टेस्ट होगा। जो senior assistant, programme assistant, ASO, office superintendent का दो पार्ट में आपका एग्जामिनेशन होगा और केवल सीनियर असिस्टेंट का स्किल टेस्ट लिया जाएगा, अन्य किसी का स्किल टेस्ट नहीं होगा। इस प्रकार आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा। इस प्रकार के जो ये पद हैं यूनिवर्सिटी के द्वारा निकाले गए हैं, इनके लिए आपको केवल और केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन ही सबमिट करनी पड़ेगी। इस प्रकार के नए नए जॉब नोटिफिकेशन जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें ताकि आपको हर छोटी बड़ी भर्ती की अपडेट इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में नई भर्ती की जानकारी के साथ। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते रहें। धन्यवाद।